फिर से शुरू करते हैं, आ जाओ। <clears throat> तो class 12 economics के अंदर इस साल कितनी बुक्स हैं? दो बुक्स हैं। पहली बुक है हमारी Macro Economics और दूसरी बुक है इंडियन इकोनॉमिकdevelopment, ठीक है जी। और दोनों ही बुक्स कैरी करती हैं 40-40 मार्क्स। ये भी 40 मार्क्स की है और ये भी 40 मार्क्स की है। हालांकि अगर आप मुझसे पूछें कॉन्सेप्चुअली, कॉन्सेप्चुअल बेस पे मैं बताऊं तो Macro Economics की वेटेज ज्यादा होनी चाहिए थी as compare to Indian economicdevelopment, क्योंकि इंडियन इकोनॉमिकdevelopment जो बुक है इट्स ऑल अबाउट इंडियन जो इकोनॉमी की हिस्ट्री है कि जब इंडिपेंडेंस मिली थी उस समय हमारी इकोनॉमी की हालत क्या थी और फिर वहां से लेके यहां तक जो हम पहुंचे हैं हमने कैसे कैसे ग्रो किया, हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर कैसे ग्रो हुआ, इंडस्ट्रियल सेक्टर कैसे ग्रो हुआ, फॉरेन एक्सचेंज कैसे, मतलब ये सारी चीजें इंडियन इकोनॉमिकdevelopment में है, ठीक है ना। तो इंडियन इकोनॉमिकdevelopment के अंदर कोई डायग्राम्स नहीं है, कोई ग्राफ्स नहीं है, कोई कर्व्स नहीं है, ऑल सिर्फ इंडियन इकोनॉमी ने जो आज तक डेवलपमेंट अचीव की है उसके बारे में इसमें बताया हुआ है। तो ये बहुत ही इजी बुक है as compare to macro economics. Macro economics बहुत अच्छी बुक है, बहुत हाई लेवल की बुक है, अपने कोर्स के हिसाब से या पिछले साल जो आपने economics पढ़ी थी ये बुक बहुत बेटर है उससे, ठीक है ना। मतलब कॉन्सेप्चुअली बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको कि कहां पर, Macro Economics में। लेकिन इतना सब कुछ आपको इंडियन इकोनॉमी में सीखने को नहीं मिलेगा। इंडियन इकोनॉमी में सिर्फ हमें डाटा, फैक्ट्स की क्या-क्या चीजें हुई थी, कैसे कैसे हुआ था, 5 ईयर प्लान्स हैं, 1991 में जो एलपीजी पॉलिसी आई थी, कुछ कुछ तो आपने ऑलरेडी भी पढ़ा हुआ है, ठीक है ना। तो वो सारी चीजें हमारी इंडियन इकोनॉमिकdevelopment के अंदर, ठीक है ना। लेकिन अब वैसे अगर देखें मार्क्स के हिसाब से देखें तो ये 40 मार्क्स की है, फिर भी इजी होने के बावजूद भी कोई कर्व नहीं है, कोई ग्राफ नहीं है, ठीक है ना, कोई लंबा चौड़ा फॉर्मूला नहीं है, कोई कैलकुलेटिव पार्ट नहीं है, कुछ नहीं है, स्टिल कितना कैरी कर रही है, 40 मार्क्स। तो स्कोर करने के लिए ये बहुत ही बढ़िया है, ठीक है ना। जो नालायक किस्म के बच्चे हैं, ठीक है ना, जिनको पढ़ाई नहीं करनी है, जिन्होंने पढ़-, पढ़ा ही नहीं पूरे साल, वो एंड में एक डेढ़ दो महीने अगर इंडियन इको भी ढंग से पढ़ लें और इसमें स्कोर कर लें तब भी पास हो जाएंगे, ठीक है ना। Macro Economics में तो भैया बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं, आपको एक एक चीज समझनी पड़ेगी, बहुत कुछ अच्छा कैलकुलेटिव पार्ट भी है। जैसे इसके अंदर टोटल आपकी Macro Economics में 5 यूनिट्स हैं बेटा, कितनी? 5 यूनिट। इन सभी यूनिट में सबसे इंपॉर्टेंट जो पहली यूनिट है आपकी, सबसे बड़ी unit, that is nationalincome.
nationalincome, ये वाली बहुत बढ़िया यूनिट है, ठीक है। nationalincome जो है वो बहुत शानदार यूनिट है। देखिए इंडियन इको के तो ना आपको समय समय पे टाइम टू टाइम मे, मेरे थे क्या मिलते जाएँगे, नोट्स मिलते जाएँगे, ठीक है ना। मैंने नोट्स कंपाइल किए हुए हैं, बिल्कुल बढ़िया एकदम पूरे चैप्टर का जो सार निकाला हुआ है नोट्स, तो आपको वो नोट्स बहुत हेल्प करेंगे इंडियन इको को। तो इंडियन इको को रिपीटेडली पढ़ना है, मैं टेस्ट वेस्ट रखूँगा तो पढ़ना है, टेस्ट के लिए प्रिपेयर करने आओगे, प्रिपेयर करोगे प्रेशर के अंदर टेस्ट के, तो वो बार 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 इतनी बार प्रिपरेशन हो जाएगी, इतनी बार लिख लोगे हाथ से कि इंडियन इको हमारी वैसे ही याद हो जाएगी, ठीक है ना। तो मेरा मोटो यही है कि इंडियन इको तो मैं आपको पढ़ा पढ़ा के और टेस्ट ले लेके आपका वैसे ही कवर अप करवा दूँगा। मैक्रो में आपको समय देना पड़ेगा, ठीक है ना। मैक्रो में क्लास के अंदर कोई कॉन्सेप्ट करवाया तो उसके क्वेश्चंस घर से आपको करने पड़ेंगे, ठीक है। यूनिट वन में भी आप देखोगे तो खूब सारे क्वेश्चंस हैं, तो उस दिन हमने देखे थे ना कितने क्वेश्चंस थे, काफी सारे क्वेश्चंस थे, ठीक है ना, हंड्रेड्स ऑफ क्वेश्चंस हैं, ठीक है, nationalincome के। तो <clears throat> ये तो इस पे तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि इसमें क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है घुमा फिरा के, ठीक है ना। यहाँ तो थ्योरी का क्वेश्चन है, पॉवर्टी के बारे में पूछेंगे तो पॉवर्टी के बारे में ही पूछ सकते हैं ना, कुछ और तो पूछ नहीं सकते, तो उसके अंदर घुमा फिरा के वही सब चीजें आती हैं, तो यहाँ पर तो चीजें हो जाएँगी आसानी से, लेकिन ये वाला पार्ट जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलें जी आगे। तो अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो इंडियन इको तो आपका वैसे ही हो जाएगा, क्लास के अंदर क्लास के थ्रू ही हो जाएगा, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैक्रो के लिए आपको घर पे मेहनत करनी है खूब सारी, ठीक है जी। चलें आगे, चलिए। तो इसके अंदर टोटल पाँच यूनिट है। पहली यूनिट है nationalincome, और जो दूसरी यूनिट है हमारी मैक्रो के अंदर वो सबसे इजी यूनिट है, सबसे छोटी सबसे इजी, ठीक है ना, moneyandbanking. इस यूनिट में दो ही चैप्टर है बेटा, यूनिट का नाम है moneyandbanking, दो चैप्टर है, एक मनी का है और एक बैंकिंग का है, ठीक है ना। दो चैप्टर है, पहले चैप्टर यूनिट टू के पहला चैप्टर जो है वो मनी है, और फिर उसमें मनी के बारे में बताएँगे, ठीक है ना, कि मनी कैसे इवॉल्व हुई, मनी का क्या काम होता है, ठीक है ना, जो मॉडर्न इकोनॉमीज है उनके अंदर मनी का क्या रोल है, बिना मनी के क्या, क्या, मनी से पहले क्या था पता है किसी को? हाँ वो, हाँ वो हुआ करता था, वेरी गुड। हाँ अब आप लोगों ने बिल्कुल सही बोला, barter system. Yes, barter system में क्या था, पैसे थे नहीं लोगों के पास, मनी थी नहीं का मतलब है मनी का आविष्कार ही नहीं हुआ था, ठीक है ना, मनी इन्वेंट ही नहीं हुई थी। तो उस समय पे लोग क्या करते थे कि भैया मेरे पास, मेरे पास दही है, तुम्हारे पास अंडा है, तुम्हें दही चाहिए, लो दही ले लो, मेरे को अंडा दे दो, है ना। लेकिन बार्टर सिस्टम में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी, क्या कोई बता सकता है? हम्म, इस प्रॉब्लम को बोलते क्या है? हम्म, बहुत ज्यादा है। नहीं वो देखो, अंशिका ने, अंशिका ने, अंशिका ने एक बात बोली कि सर बार्टर सिस्टम में एक ये प्रॉब्लम आती थी कि सोने के बदले फॉर एग्जांपल हम चावल ले रहे हैं तो सोने की वैल्यू तो बहुत ज्यादा है, चावल की वैल्यू बहुत कम है। तो बेटा इस चीज में तो कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि आप बिल्कुल कम सोना देके बहुत सारा चावल ले सकते हो। तो तो एग्जैक्टली प्रॉब्लम, अगर आप ये बोल रहे हो कि आइडिया नहीं, हाँ एग्जैक्टली प्रॉब्लम है मेजरमेंट का, कि सर मेजर नहीं कर पाते थे चीजों को, चीजों की वैल्यू मेजर करने के लिए हमारे पास एक कॉमन स्टैंडर्ड नहीं था। आज की डेट में तो, आज की डेट में आप फॉर एग्जाम्पल ये चेयर है या ये टेबल है या ये मार्कर है, आप इनका कंपैरिजन कर सकते हो। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, मान लीजिए मैं आपको बोलूं कि ये मार्कर जो है ये पच्चीस रुपए का है, ठीक है, और ये जो बोर्ड है ये ढाई हजार का है, फॉर एग्जाम्पल, मैंने ऐसे एग्जाम्पल के तौर पर बोला, मार्कर पच्चीस रुपए का है, बोर्ड ढाई हजार का है। क्योंकि दोनों को मॉनेटरी फॉर्म क्या किया जा सकता है, वैल्यू किया जा सकता है, एक कॉमन प्लेटफॉर्म, कॉमन मेजर हो गया ना दोनों का, कॉमन प्लेटफॉर्म पे दोनों को मेजर किया जा सकता है। इससे फायदा ये होता है, हमें ये पता लग जाएगा कि अगर बोर्ड और मार्कर्स को एक्सचेंज करना है तो उनका रेशो क्या होगा। एक बोर्ड के लिए मुझे सौ मार्कर देने पड़ेंगे, सही बोल रहा हूं ना? अगर एक बोर्ड लेना है तो हंड्रेड्स ऑफ मार्कर मेरे को देने पड़ेंगे, तभी तो वो सही कंपैरिजन होगा। लेकिन ये कंपैरिजन तब हो पाया जब आपको इन दोनों की वैल्यू एक कॉमन पैरामीटर पता थी, कॉमन था ना दोनों का, ये भी रुपए में पता है, ये भी रुपए में पता है। अब आप मेरे को बताओ, मान लीजिए आपके पास ये सोर्स हो ही ना, आपके पास ये सोर्स नहीं है, रुपया है ही नहीं, आप किसी भी चीज को रुपए में वैल्यू नहीं कर सकते। आप मुझे बताओ टेबल का और कुर्सी का आप एक्सचेंज रेशो कैसे निकालोगे? टेबल और कुर्सी का एक्सचेंज रेशो की एक टेबल के लिए कितनी कुर्सियां देनी पड़ेंगी, ये रेशो आप कैसे निकालोगे? लेकिन एक शर्त क्या है कि दोनों का मॉनेटरी वैल्यू आपके पास नहीं है, रुपए है ही नहीं, रुपीस का इन्वेंशन ही नहीं हुआ है, तो कैसे निकालोगे? वेट करके, तो वेट करके तो बहुत गलत हो जाएगा ना बेटा। लकड़ी का वेट, वुड का वेट और जो प्लास्टिक की चेयर है उसका वेट, प्लास्टिक और वुड दोनों की वैल्यू सेम होती है क्या? क्या एक किलो वुड और एक किलो प्लास्टिक सेम भाव मिलेगा? तो गड़बड़ हो जाएगी फिर तो, अगर वेट के अकॉर्डिंग करेंगे तो गलत आ जाएगा। हाँ, और उसमें भी सेम ग्रेड का प्लास्टिक होना चाहिए। अरे बहुत दिक्कतें हैं भाई, बहुत दिक्कतें हैं, हम्म, बहुत दिक्कतें हैं। तो कैसे करोगे मेजर? कर ही नहीं सकते हो। तो प्रॉब्लम है मेजरमेंट। जब तक आपके पास, अब रुपए आने से क्या फायदा हो गया, हर चीज को रुपए में मेजर किया जा सकता है, इसलिए चीजों को आपस में कंपेयर किया जा सकता है, ठीक है ना। मेरी शर्ट सस्ती है और तेरी टी शर्ट महँगी है, ये हम क्यों बता पाए? क्योंकि दोनों की मॉनेटरी वैल्यू है। मेरे वाले की मॉनेटरी वैल्यू फॉर एग्जांपल मेरी 500 की है, तेरी 2000 की है, तो मेरी चार के बराबर तेरी एक है। लेकिन ये सब तभी पॉसिबल है जब आपने इसको मॉनेटरी फॉर्म में कन्वर्ट किया। समझ में आया कि नहीं आया? तो मनी चैप्टर में हमें यही सब पढ़ना है कि बार्टर सिस्टम में ये दिक्कत थी। वैसे आप लोगों ने में किसी ने भी जो एक्यूरेट जवाब है वो दिया नहीं, बाट अब आया सही जवाब। बार्टर सिस्टम का सबसे बड़ा इशू जो है, सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, वो है the coins double coincidence, the problem of double coincidence. अब ये होता क्या मैं आपको बता देता हूं वैसे ही।
Double coincidence. Double coincidence का मतलब होता है इत्तेफाक, चांस, ठीक है ना। और डबल मींस कि बार्टर में एक इत्तेफाक नहीं चाहिए, दो इत्तेफाक चाहिए, एक साथ होने चाहिए। जैसे मान लीजिए कि मुझे जूता खरीदना है और मेरे पास देने के लिए वीट है फॉर एग्जाम्पल, तो अब मेरे को केवल ऐसा व्यक्ति नहीं ढूंढना जो जूता दे रहा हो, बल्कि मुझे ऐसा व्यक्ति ढूंढना है जो जूता दे रहा हो और वीट चाहिए उसको। समझ में आया? तो दो इत्तेफाक, तो ये तो बहुत ही मुश्किल हो जाएगा ऐसा आदमी ढूंढना। अब मान लीजिए मैं सुबह सुबह घर से निकला जूता लेने के लिए, मेरे को एक आदमी मिल भी गया, मैंने उसको पकड़ लिया, मैंने कहा भाई साहब जूता दे रहे हो? हाँ जूते दे रहा हूँ। अरे चलो शुक्र है भगवान, एक इत्तेफाक तो हुआ, एक इत्तेफाक तो पूरा हुआ कि जूते वाला मिल गया। अब फिर मैं उसे धीरे से पूछूँगा भैया बदले में क्या चाहिए? <laughs> मैं उससे पूछूँगा बदले में क्या चाहिए। अब जिसने चावल, तो मैं अपना माथा पकड़ लूँगा, अरे यार कहाँ फंस गया मैं, ठीक है ना। उसको बोलूँगा कि भैया चावल नहीं है, वीट में देख लो। है नहीं नहीं वीट नहीं चाहिए मुझे, चावल ही चाहिए। तो जूते वाला मिल गया लेकिन ऐसा जूते वाला नहीं मिला जिसको वीट चाहिए। तो इसको बोलते हैं बेटा प्रॉब्लम ऑफ डबल कोइंसिडेंस। एक कोइंसिडेंस नहीं चाहिए आपको, पहले तो ऐसा व्यक्ति ढूंढना पड़ेगा जो जूता दे रहा हो, ऊपर से जूते वाला भी ऐसा होना चाहिए जिसको वीट चाहिए, जो आपके पास देने को है, तब जाके बार्टर सिस्टम में क्या हो पाएगा, एक्सचेंज हो पाएगा, वरना एक्सचेंज हो ही नहीं पाएगा। हाँ ये पॉसिबल बहुत कम होता है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही थी। अच्छा मान लीजिए चलो ऊपर वाले की कृपा रही, आपने अच्छे कर्म किए, आपको ऐसा व्यक्ति मिल गया जो जूता दे रहा है, बदले में उसको वीट चाहिए, आपको मिल भी गया ऐसा व्यक्ति। उसके बाद भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है ना। मेजरमेंट की प्रॉब्लम है, ठीक है। अब सामने वाले एक जूता, एक जोड़ी जूता तुम उससे ले रहे हो, एक जूते का तो क्या करोगे, एक जोड़ी जूता अगर आप उससे ले रहे हो तो कितनी वीट उसको दोगे? अब इस चीज पे चिक चिक होगी, सामने वाला कहेगा दो बोरी वीट लूँगा, अरे भाई साहब दो बोरी तो बहुत ज्यादा हो जाएगी एक जूते के लिए। फिर वो कहेगा नहीं नहीं फिर नहीं चाहिए मुझे, मतलब कोई मेजरमेंट नहीं है, कोई हिसाब किताब नहीं है, बहुत दिक्कत होती है। इज दैट क्लियर? समझ में आ गया? तो ये सारी चीजें हम बार्टर सिस्टम में क्या दिक्कतें थी, बार्टर सिस्टम में क्या परेशानी थी, ये सारी चीजें हम उसमें पढ़ेंगे मनी एंड बैंकिंग के अंदर, ठीक है ना। जो सेकंड है मनी में ये पढ़ेंगे, बैंकिंग के अंदर आरबीआई जो हमारा बैंकिंग सिस्टम है, आरबीआई है, कमर्शियल बैंक्स हैं, हाँ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो हमारा सेंट्रल बैंक है, उसके अलावा जो हमारे रिजर्व बैंक के नीचे जो और कमर्शियल बैंक्स होते हैं, पीएनबी, आईसीआईसीआई, एक्सिस बैंक, फलाना धमाना, ये सब, इन सारे बैंक्स की क्या वर्किंग होती है, इनके क्या फीचर्स हैं, क्या काम करते हैं, क्या इन मतलब लोगों को कैसे हेल्प करते हैं, ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे बैंकिंग के अंदर, ठीक है ना। और इजी यूनिट है, बिल्कुल ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, अच्छी यूनिट है, ठीक है ना। अच्छा मैंने आपको नेशनल इनकम के बारे में नहीं बताया। नेशनल इनकम में कैलकुलेटिव पार्ट है, नेशनल इनकम यूनिट के अंदर इस यूनिट यूनिट में तकरीबन चार चैप्टर है, ठीक है ना। कितने चैप्टर है? चार, ठीक है। पहले दो चैप्टर में तो आपको सिर्फ बेसिक बेसिक चीजें बताई जाएँगी, बिल्कुल इकोनॉमी क्या होती है, मैक्रो माइक्रो में क्या डिफरेंस है, ये सब चीजें थोड़ा बहुत आज मैं आपको पढ़ाऊँगा भी, माइक्रो मैक्रो का डिफरेंस हल्का फुल्का आज हम करेंगे भी, ठीक है ना अभी, लेकिन अभी इंट्रो देख लो।
तो चार चैप्टर है इसमें, पहले दो चैप्टर में तो बिल्कुल बेसिक बेसिक थ्योरी है, उसके बाद जो रिमेनिंग टू चैप्टर्स हैं वहाँ पर हमें नेशनल इनकम कैसे कैलकुलेट की जाती है वो सिखाया जाएगा। तो वो जो बाद के दो चैप्टर है ना, इन्हीं में है बहुत सारे क्वेश्चंस, लगभग हंड्रेड्स ऑफ क्वेश्चन जो मैं आपको बता रहा हूँ वो इसी के अंदर है, ठीक है ना। बहुत सारे क्वेश्चन है कैलकुलेटिव, हमें नेशनल इनकम कैलकुलेट करनी सिखाई जाएगी। तीन मेथड्स होते हैं नेशनल इनकम कैलकुलेट करने के, value added method, expenditure method, income method. ये तीनों मेथड हमें सीखने हैं इस साल, ठीक है ना। तो ये, और ये पूरी यूनिट जो है नेशनल इनकम यूनिट जो है, ये लगभग लगभग दस से बारह मार्क्स के लिए आती है, ठीक है ना। तो बहुत अच्छा पार्ट है, देख लो तुम चालीस में से दस बारह नंबर की तो यही अकेली, ठीक है ना। तो अच्छा खासा पार्ट आता है नेशनल इनकम में से, ठीक है जी। तो ये हमारी पहली यूनिट है और सबसे बढ़िया यूनिट है। और क्लास में भी हम सबसे पहले कौन सी शुरू करेंगे, नेशनल इनकम स्टार्ट करेंगे मोस्ट प्रोबेबली, ठीक है ना। अगर सब बच्चे आ गए तो नेशनल इनकम स्टार्ट कर लेंगे, अदरवाइज वैसे ही टाइम पास करना है थोड़े दिन के लिए तो मनी एंड बैंकिंग, क्योंकि इजी पार्ट है वो कर लेंगे एक बार, ठीक है। <laughs> हाँ वो ठीक है, विल डिसाइड, कोई इशू नहीं है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, चलो जी नेक्स्ट, ये दोनों हो गई। इसके बाद जो तीसरी यूनिट है हमारी वो भी बहुत अच्छी यूनिट है, जिसको हम बोलते हैं income and employment, income and employment, ठीक है जी। तीसरी यूनिट ये भी अच्छी यूनिट है, ठीक है ना। देखो आपकी पूरी Macro Economics में ना सिर्फ दो ही यूनिट्स ऐसी हैं जिनको मैं इजी बोल सकता हूं, जो मतलब बहुत ही ज्यादा इजी है। One is money in banking और एक आपकी एक दो तीन, चौथा है आपका बीओपी है। चौथी यूनिट कौन सी है देख के बताना मुझे, government budget, government budget and economy. Fifth कौन सी है, बीओपी, बैलेंस ऑफ पेमेंट, ये हमारी फिफ्थ यूनिट है, ठीक है जी। बैलेंस ऑफ पेमेंट हमारी फिफ्थ यूनिट है। तो अगर मैं आपको ईमानदारी से बताऊँ तो ये वाली यूनिट बहुत इजी है, ठीक है ना, और गवर्नमेंट बजट और बीओपी भी ओके ओके है, ठीक है। लेकिन ये जो दो यूनिट्स हैं, नेशनल इनकम और इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट, ये दोनों बढ़िया वाली यूनिट है, अच्छी यूनिट्स है, ठीक है। तो ठीक है, अगर मान लो यहाँ से शुरू करेंगे तो ये बीच में ब्रेक आ जाएगा, इजी यूनिट आ जाएगी, फिर ये करेंगे, फिर दोनों ब्रेक आ जाएँगे, ऐसे करके, ठीक है ना। लेकिन कैलकुलेटिव पार्ट यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, चारों जगह कैलकुलेटिव पार्ट है, ठीक है ना, कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। हाँ हो जाएगा। कौन सा बेटा? Money in banking, money in banking में बिल्कुल थोड़ा सा कैलकुलेटिव पार्ट है, ज्यादा नहीं है, इत्तू सा है। हाँ मनी में नहीं है, बैंकिंग में, मैं यूनिट की बात कर रहा हूँ बेटा, इस यूनिट में बिल्कुल बैंकिंग के अंदर बिल्कुल थोड़ा सा है कैलकुलेटिव पार्ट, बाकी ज्यादा कुछ नहीं है खास, ठीक है ना। हाँ थ्योरी है, मनी इन बैंकिंग में थ्योरी है, ठीक है ना। थ्योरी सभी यूनिट्स में है, लेकिन बाकी यूनिट्स में थ्योरी के साथ साथ थोड़ा सा प्रैक्टिकल पोर्शन भी है। नेशनल इनकम में भी थ्योरी है, पहले दो चैप्टर जो थ्योरी की है नेशनल इनकम के अंदर, उनमें कोई कैलकुलेटिव पार्ट नहीं, लेकिन बाद के वाले में तो भर भर के कैलकुलेशन है, ठीक है ना। बड़े बड़े क्वेश्चन, एक छह नंबर का क्वेश्चन पक्का आता ही आता है नेशनल इनकम से, ठीक है ना, बड़ा क्वेश्चन आता है एक, ये सब चीजें।
तो टोटल चैप्टर अगर मैं बात करूं, चार, दो, छह और दो, आठ, दो, दस और दो, बारह, बारह चैप्टर्स है, है ना। इसमें चार है ना कि चार है कि पांच है? इसमें कितने हैं? दो। इसमें कितने हैं? तीन, दो बारह, बारह और सॉरी चार दो छह, छह और तीन नौ, नौ छह और तीन एक, बहुत बढ़िया, नौ और इसमें एक है ना, दस और दो बारह, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। बीओपी के अंदर वही है फॉरेन एक्सचेंज और वो, ठीक है जी। और इंडियन इको में आपके चैप्टर्स हैं आठ, नहीं सॉरी आठ कहां बोल दिया, गलती से बोल दिया। इंडियन इको में भी आपके ग्यारह चैप्टर्स हैं, कुछ बुक्स में बारह किए हुए हैं, कुछ बुक्स में ग्यारह हैं, लेकिन ग्यारह बारह चैप्टर आपके इंडियन इको में भी हैं, ठीक है। <clears throat> तो ये हमारा ओवरऑल पूरा economics का सिलेबस है, ठीक है जी। <laughs> अभी से ही तुम्हें सांस चढ़ गई है। हम्म, लाओ जी एक बार एक, एक बुक मेरे को दे दो। अच्छा, अपन क्लास में बुक कौन सी फॉलो करेंगे? संदीप गर्ग, ठीक है ना, अच्छी बुक है, संदीप गर्ग परचेज करनी है आपको। अपन लोग अपनी क्लास में संदीप गर्ग ही फॉलो करने वाले हैं। चलिए एक छोटा सा टॉपिक उठा लेते हैं। पहले ही चैप्टर का एक छोटा सा टॉपिक है, मीनिंग ऑफ Macroeconomics और Macroeconomics और Microeconomics में क्या डिफरेंस है ये, ठीक है। बिल्कुल इजी पीजी टॉपिक है, एकदम इंट्रोडक्टरी टॉपिक है, ये वाला टॉपिक कर लेते हैं अपन आज, ठीक है जी। पहले भी हमने किया हुआ है माइक्रो मैक्रो का डिफरेंस, बिल्कुल, इसीलिए यही पार्ट करवा रहा हूं, ठीक है ना, क्योंकि कुछ बच्चे मिसिंग है अभी, तो ये पार्ट कर लेते हैं हम। चलिए जी, <clears throat> अरे आ जाएंगे, <clears throat> नहीं नहीं, चलिए जी शुरू करें। ओके, तो मैं आपको, चलो ठीक है, जल्दी से जल्दी बुक्स ले लो, जिनके पास भी बुक्स नहीं है फटाफट बुक ले लो, ठीक है। और फिर एक, एक काम करो, एक बार के लिए जोड़ लो आप टेबल, <clears throat> कोई बात नहीं, ठीक है, दैट्स फाइन, कोई दिक्कत नहीं। जिनके पास बुक नहीं है वो हाँ शेयर कर लो एक दूसरे के साथ। चलिए जी, बिकॉज मैं रीड करूंगा तो आपके पास बुक होनी चाहिए, ठीक है ना। वैसे तो बहुत कायदे से रीड करता हूं मैं, स्लोली, आप अच्छे से सुन भी लोगे तब भी आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है जी। चले शुरू करें। ओके, तो मीनिंग ऑफ Macroeconomics देखिए क्या है। <clears throat> Meaning of Macroeconomics, the term macro has been derived from the Greek word macros, ठीक है ना। एक ग्रीक वर्ड है मैक्रोस, जिसका मतलब होता है लार्ज, बड़ा, ठीक है ना। उस वर्ड से ही डिराइव किया गया है कौन सा वर्ड, मैक्रो। तो जो हम मैक्रो पढ़ रहे हैं वो बेसिकली ग्रीक वर्ड मैक्रोस से आया है, ठीक है ना, बिल्कुल यस, ठीक है जी।
हाँ एग्जैक्टली। चलिए जी, तो मैक्रोस वर्ड का मतलब होता है large. So macro economic deal with overall performance of an economy. इसलिए Macro Economics में हम ओवरऑल इकोनॉमी को पढ़ेंगे। इसका क्या मतलब है आप सुनिए। जैसे मान लीजिए ये इकोनॉमी है एक, ठीक है ना, this is an economy, clear. अभी तक हम क्या पढ़ते थे, इस इकोनॉमी के अंदर बहुत सारे प्रोड्यूसर्स हैं, ये प्रोड्यूसर हैं सब, ठीक है, बहुत सारे कंज्यूमर भी हैं, ठीक है ना, ऐसे। तो Microeconomics की अगर हम बात करें, अगर मैं सिर्फ इस कंज्यूमर पे स्टडी कर रहा हूं, अगर मैं सिर्फ इस पे पढ़ रहा हूं, स्मॉल छोटे एरिया पे हम पढ़ाई कर रहे हैं, इसकी स्टडी कर रहे हैं कंज्यूमर की, एक इंडिविजुअल कंज्यूमर की, तो वो है बेटा Microeconomics. लेकिन अगर हम स्टडी कर रहे हैं एक इंडिविजुअल प्रोड्यूसर की, तब भी वो क्या है, Microeconomics. लेकिन अगर हम स्टडी कर रहे हैं पूरी की पूरी इकोनॉमी की, तो वो क्या है बेटा, वो बन जाएगा हमारा Macro Economics. समझ में आ गया? तो मैक्रोस का मतलब लार्ज, जब आप पूरी सोसाइटी, पूरी इकोनॉमी को एज अ होल स्टडी करते हो तो वो क्या बन जाती है, Macro Economics. तो economics की दो ब्रांचेस हैं, Microeconomics और Macro Economics. Microeconomics में हम इंडिविजुअल बिहेवियर को स्टडी करते हैं, Macro Economics में हम इकोनॉमी एज अ होल को पढ़ते हैं, पूरी की पूरी इकोनॉमी को पढ़ते हैं। इज दैट क्लियर? बहुत ही बढ़िया। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। <clears throat> It is concerned with study of problems of economy, मतलब जो पूरी इकोनॉमी की प्रॉब्लम्स हैं, इंडिविजुअल की प्रॉब्लम नहीं। मेरी प्रॉब्लम क्या है, मेरी स्कूटी का क्लच खराब हो गया, इंडिविजुअल लेवल की प्रॉब्लम्स अलग है, ठीक है ना, मेरे सिर में दर्द हो रहा है, ये मेरी प्रॉब्लम्स है, इंडिविजुअल प्रॉब्लम्स है। लेकिन जब हम इकोनॉमी लेवल पे जाएंगे तो इकोनॉमी लेवल पे क्या प्रॉब्लम्स है, महंगाई, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, समझ में आया, देश की सुरक्षा, ये सारी जो मास लेवल पे, इकोनॉमी लेवल पे जो प्रॉब्लम्स हैं वो स्टडी होती है कहां पर, Macro Economics के अंदर। पल्ले पड़ रहा है कि नहीं पड़ रहा? हाँ शाबाश। फिर से लाइन पढ़ रहा हूं, सुनिए। It is concerned with study of problems of economy like inflation, unemployment, poverty etcetera, ठीक है ना। तो Macro Economics किसके साथ कंसर्न्ड है बेटा, पूरी की पूरी इकोनॉमी की जो ओवरऑल प्रॉब्लम्स है उनके साथ कंसर्न्ड है, इंडिविजुअल प्रॉब्लम्स के साथ कंसर्न नहीं है। इंडिविजुअल प्रॉब्लम्स के साथ कौन कंसर्न्ड होता है, Microeconomics. इन्फ्लेशन मतलब महंगाई बेटा, महंगाई को ही इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशन। और मंदी को, मंदी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं बेटा, डिफ्लेशन, ठीक है ना। इन्फ्लेशन मींस जब महंगाई है, डिफ्लेशन मींस मंदी है। शाबाश, ठीक है जी, हाँ बहुत बढ़िया। <clears throat> इसके बाद देखिए Macro Economics की प्रॉपर डेफिनेशन दी हुई है बोल्ड में, वो मैं पढ़ रहा हूं। Macro Economics is that part of economic theory, मतलब पूरी इकोनॉमी के दो पार्ट है, मैक्रो माइक्रो। तो economics का वो पार्ट है ये which studies the behavior of aggregates of the economy as a whole. अब यहां पर एक वर्ड यूज हुआ है बेटा, एग्रीगेट। फटाफट मैं आपको एग्रीगेट का मीनिंग बताता हूं, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
सॉरी, पता नहीं, बिल्कुल। एग्रीगेट का मतलब होता है बेटा क्या? <clears throat> टोटल। मान लीजिए अगर मेरी जेब में दस रुपए, अंशिका की जेब में बीस रुपए, ठीक है ना, शिखा की जेब में पचास रुपए, तो अगर हम इंडिविजुअली बात करें तो दस रुपए, बीस रुपए, पचास रुपए, लेकिन अगर हम एग्रीगेट बात करें तो टोटल कितना हो जाएगा बेटा? अस्सी। इतना टाइम लगा जोड़ने में। टोटल कितना हो जाएगा? एट्टी हो जाएगा। इज दैट क्लियर? तो एग्रीगेट का मतलब टोटल होता है। Micro Economics की जब हम बात करते हैं तो हम बात करते हैं राम्स डिमांड। माइक्रो इकोनॉमिक की बात करते हैं अगर, तो मान लीजिए प्राइस ऑफ एक्स जो है वो है एक दो तीन चार पांच। जब एक्स एक रुपए का मिल रहा है तो राम डिमांड क्रिएट कर रहा है दस की। जब एक्स दो रुपए का हो गया तो राम की डिमांड हो गई आठ। बेटा with an increase in price demand तो कम होगी ना, डिमांड कांट बी इंक्रीज्ड। हाँ शाबाश, बिल्कुल। तीन रुपए का जब प्राइस हो गया तो राम ने कंज्यूम करना शुरू करा छह। चार रुपए का जब प्राइस हो गया तो राम ने कंज्यूम करना ही बंद कर दिया कि बहुत महंगा हो गया, जीरो फॉर एग्जाम्पल, ठीक है ना। अब <clears throat> सेम इसी प्राइस पे मैं आपको श्याम की डिमांड और दे देता हूं, श्याम्स डिमांड, क्लियर। यहां पर लिख लेते हैं हम twenty, fifteen, ten, six for example, ठीक है जी। तो मुझे बताइए एक रुपए के प्राइस पे इन दोनों की टोटल डिमांड कितनी है? मान लीजिए अगर इकोनॉमी में ये दो ही लोग रह रहे हैं, जो इकोनॉमी है उसमें ये दो ही है, तो बेटा ये है Micro Economics. अगर इंडिविजुअली खाली शाम को देखें तो Micro Economics, लेकिन ये क्या है बेटा? Macro Economics. एग्रीगेट डिमांड, ठीक है ना, माइक्रो लेवल पे हम डिमांड पढ़ते हैं, लेकिन मैक्रो लेवल पे हम एग्रीगेट डिमांड पढ़ते हैं। माइक्रो लेवल पे हम सप्लाई पढ़ते हैं, एग्रीगेट, लेकिन मैक्रो लेवल पे हम एग्रीगेट सप्लाई पढ़ते हैं कि सभी प्रोड्यूसर मिलकर कितना सप्लाई दे रहे हैं, क्योंकि इकोनॉमी में एक प्रोड्यूसर तो होगा नहीं, एक से ज्यादा होंगे, समझ में आया कि नहीं? ऐसे ही इकोनॉमी में एक कंज्यूमर नहीं होता, एक से ज्यादा होता है, तो सभी की डिमांड को जोड़ दिया तो एग्रीगेट डिमांड बन गई। क्लियर? तो मैक्रो के अंदर, इसीलिए मैक्रो को स्टडी ऑफ एग्रीगेट्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Macro is nothing but the study of aggregates, ठीक है ना। जबकि माइक्रो जो है वो क्या है? वो इंडिविजुअल की स्टडी है, individual demand, individual supply. I hope I am clear. पक्का यहां तक क्लियर है अच्छे से? वेरी गुड जी, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> यहां पर इन्होंने Macro Economics से कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं। nationalincome, अगर मेरी इनकम निकालोगे तो Micro Economics, आपकी इनकम निकालें तो Micro Economics, लेकिन अगर nationalincome निकालें, इंडिया की इनकम, सबकी इनकम को जोड़ दो, तो हम सबकी इंडिविजुअल इनकम को अगर जोड़ दें, एग्रीगेट इनकम जो है, टोटल इनकम जो है, वही तो nationalincome है, उसी को तो nationalincome बोलते हैं। तो हो गई ना स्टडी ऑफ एग्रीगेट्स।
ठीक है, तो माइक्रो के अंदर हम इंडिविजुअल की इनकम को पढ़ते हैं, मैक्रो के अंदर हम नेशनल इनकम पढ़ते हैं। आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा? शाबाश, आगे बढ़ते हैं जी। Aggregate output, aggregate consumption etcetera. तो ये सारी चीजें जहां पर भी एग्रीगेट्स आ जाएंगे वो सब फिर Macroeconomics शुरू हो जाती है। क्लियर? ठीक है जी। लास्ट में दिया हुआ है its main tools are aggregate demand and aggregate supply. Macroeconomics में जो सबसे मेन टूल्स हैं वो क्या है? एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई। अगर आपको याद हो Microeconomics में भी दो टूल्स थे, डिमांड एंड सप्लाई। हम पढ़कर आए, डिमांड की पूरी एक यूनिट थी, सप्लाई की पूरी एक यूनिट थी, और फिर डिमांड और सप्लाई से मिलाकर ही हमने मार्केट में प्राइस निकाला था, इक्विलिब्रियम प्राइस, रिमेंबर। तो Microeconomics के दो सबसे इंपॉर्टेंट टूल कौन से हैं? इंडिविजुअल डिमांड और इंडिविजुअल सप्लाई, Microeconomics के। Macroeconomics के दो सबसे इंपॉर्टेंट टूल्स कौन से हैं? एग्रीगेट डिमांड और aggregate supply. Is it difficult? पल्ले पड़ रहा है अच्छे से, बहुत ही बढ़िया। आगे चलते हैं जी। <clears throat> अगला टॉपिक है जी difference between microeconomics and macroeconomics. अब देखो जो इतनी मैंने गाथा गाई है ना, ये सब जो मैं समझा रहा था, अगर ये तुमने अच्छे से समझ लिया है तो मैं अच्छे से रीड करूंगा, मोस्ट ऑफ दी चीजें, 80% चीजें आपको अपने आप ही क्लियर हो जाएंगी, ठीक है ना। स्टिल मैं जहां जहां जरूरत होगी मैं बताता चलाऊंगा, ठीक है ना। कहीं डाउट हो तो आप भी पूछ सकते हो। आगे बढ़ते हैं जी। <clears throat> You have already studied microeconomics in your previous class. कक्षा 11वीं में आप ऑलरेडी Microeconomics पढ़कर आए हैं, ठीक है जी। Let us now study the various, <clears throat> एक minute, hmm, let us now study the various points of difference between microeconomics and macroeconomics. Micro और मैक्रो में डिफरेंसेस के क्या-क्या पॉइंट्स हैं वो और पढ़ लेते हैं, ठीक है जी। पहला पॉइंट, तो बेसिस क्या है, मीनिंग के बेसिस पे क्या डिफरेंस है दोनों में। देखिए यहां पर Microeconomics, Microeconomics की बात कर रहे हैं। Microeconomics is that part of economic theory which studies the behaviour of individual units of the economy. पूरी इकोनॉमी, अच्छा वो तो मैंने मिटा दी। मान लीजिए ये पूरी इकोनॉमी है, तो इकोनॉमी के अंदर जो इंडिविजुअल यूनिट्स हैं, जो इंडिविजुअल यूनिट्स हैं, इनकी जब आप स्टडी करते हो तो वो क्या है? Microeconomics. Individual units of the economy, economy की ही इंडिविजुअल यूनिट, इकोनॉमी के अंदर रहने वाली कोई इंडिविजुअल यूनिट, उसकी स्टडी को हम क्या बोलते हैं? Microeconomics. Is that clear? Okay ji. Next is macroeconomics is that part of economic theory which studies the behaviour of aggregates of the economy as a whole. पूरी इकोनॉमी को पढ़ना शुरू कर दोगे तो Macroeconomics आ गया। समझ में आ गया? पहला पॉइंट क्लियर है on the basis of meaning. हाँ, वेरी गुड। दूसरा जी टूल्स, वहां पर है डिमांड एंड सप्लाई। इसको और भी बेटर तरीके से लिख सकते हो बेटा, individual demand and individual supply. Clear? खाली भी डिमांड लिखते हैं तो उसको इंडिविजुअल ही माना जाता है, लेकिन अगर आपको और बेहतर तरीके से लिखना है तो आप कैसे लिख सकते हो? Individual demand and individual supply are the two main tools of microeconomics, हमने डिस्कस किया ही था अभी। और Macroeconomics के दो मेन टूल क्या है बेटा? एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई। नथिंग डिफिकल्ट, ये भी हम पढ़कर ही आए हैं ऊपर से। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> बेसिक ऑब्जेक्टिव, देखिए जी Microeconomics के अंदर बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है? डिटर्मिनेशन ऑफ प्राइस, ठीक है ना। और प्राइस किस चीज का? प्राइस ऑफ अ कमोडिटी और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। अब ये पॉइंट मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में समझा देता हूं, ठीक है ना, वरना ऐसे तो फिर फायदा क्या। आओ जी, <clears throat> पिछले साल हमने Microeconomics पढ़ी थी। चलिए जी, देखो Microeconomics में बेसिकली क्या है, दो मेन मेन टूल है, एक है जी डिमांड और एक है सप्लाई। तो पहले हमने पूरा डिमांड पढ़ा, पूरी यूनिट थी डिमांड के ऊपर, फिर एक पूरी एक यूनिट थी सप्लाई के ऊपर, और लास्ट में एक यूनिट थी मार्केट, जिसमें बोला जी ये डिमांड है, ये सप्लाई है, जहाँ ये मीट कर जाते हैं वहाँ इक्विलिब्रियम बन जाता है, ये हमारा इक्विलिब्रियम प्राइस हो गया, ये इक्विलिब्रियम क्वांटिटी हो गई। ये तो पढ़ा था हमने। हाँ, तो डिमांड और टूल, सॉरी डिमांड और सप्लाई, इन दोनों टूल्स का इस्तेमाल करके अल्टीमेटली हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था, प्राइस को खोजना। इज दैट क्लियर? किसको खोजना? प्राइस को खोजना। अब प्राइस दो चीजों के हैं। आप मुझे बताइए, economics के अंदर Microeconomics हमने पढ़ा है, दो मेन मेन पार्टीज होती हैं। एक होता है बेटा कंज्यूमर, जिसको हम कस्टमर बोलते हैं, कस्टमर है ना, कंज्यूमर, और दूसरी पार्टी होती है बेटा प्रोड्यूसर, ठीक है ना। आप मुझे बताइए कंज्यूमर किस चीज की डिमांड करता है? वो कंज्यूमर का मोटिव है, मैक्सिमम प्रॉफिट तो कंज्यूमर का मोटिव है, ठीक है ना। आप मुझे बताइए कंज्यूमर किस चीज की डिमांड करता है? Very good, goods and services की। किन की? गुड्स एंड सर्विसेज की। और गुड्स एंड सर्विसेज की वो डिमांड करता है कंजम्पशन पर्पस के लिए। मैं ठीक बोल रहा हूँ, है ना? लेकिन बेटा प्रोड्यूसर किस चीज की डिमांड करता है? प्रोडक्शन करने के लिए क्या चाहिए उसको? रॉ मटेरियल, ले, एग्जैक्टली, रॉ मटेरियल, लेबर, लैंड, मशीनरी, फलाना ढिमकाना, ठीक है ना। इन सभी को एक साथ हम क्या बोलते हैं बेटा? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है ना। फैक्टर ऑफ, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, एफओपीज बोलते हैं जिनको। और बेसिक बेसिक एफओपीज क्या होते हैं बेटा? लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, है ना। और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन जो है, देखो इसने गुड्स एंड सर्विसेज लिए कंजम्पशन के लिए, प्रोड्यूसर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की डिमांड करता है प्रोडक्शन के लिए, इसीलिए तो ये प्रोड्यूसर है। समझ में आ रहा है? इसका काम है प्रोडक्शन करना, इसका काम है खाना कंज्यूम करना। अरे खाना, कोई भी चीज कंज्यूम करना, ठीक है ना, क्लियर है? <clears throat> तो कंज्यूमर किस चीज की डिमांड क्रिएट करता है? गुड्स एंड सर्विसेज की। प्रोड्यूसर किस चीज की डिमांड करता है? एफओपीज की। तो यानी कि हमें जो प्राइस ढूंढना है, किन किन का प्राइस ढूंढना है? एक तो गुड्स एंड सर्विसेज का प्राइस ढूंढना है और एक फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का प्राइस ढूंढना है। अगर आपको लेबर का प्राइस ढूंढना है कि लेबर का इक्विलिब्रियम प्राइस क्या है, तो बहुत आसान है। लेबर की डिमांड, लेबर की सप्लाई, जहाँ पर मीट करेगी, ये हो गया इक्विलिब्रियम प्राइस ऑफ लेबर। समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? हाँ, तो Microeconomics के अंदर हमारा मोटिव क्या होता है? प्राइसेस खोजना, इक्विलिब्रियम प्राइसेस खोजना, किसके? गुड्स एंड सर्विसेज के और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के। समझ में आया? अब पढ़ो वो पॉइंट, अब समझ में आएगा। पढ़िए। अरे मतलब देखो, पढ़ूँगा तो मैं, मुझे पता है नालायक। चलिए जी, बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है जी? Micro Economics का बेसिक ऑब्जेक्टिव है, it aims to determine price of a commodity और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। समझ में आया? कमोडिटी का प्राइस डिटरमाइन कर रहे हैं कंज्यूमर के लिए, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का प्राइस डिटरमाइन कर रहे हैं प्रोड्यूसर के लिए। I hope I am clear. ठीक है जी, Macro Economics में आ जाइए। Macro Economics में बेसिक ऑब्जेक्टिव देखिए क्या है, it aims to determine income and employment level of the economy, कि पूरी इकोनॉमी का क्या इनकम लेवल है और क्या एम्प्लॉयमेंट लेवल है, ठीक है ना, कितने लोगों को जॉब मिली हुई है। अब यहाँ पर हम इंडिविजुअल लेवल पे नहीं सोचेंगे, यहाँ हम इकोनॉमी लेवल पे सोचेंगे कि पूरी इकोनॉमी में कितने एम्प्लॉयड हैं, कितने अनएम्प्लॉयड हैं, ठीक है, और जो लोग एम्प्लॉयड हैं उनका क्या इनकम का लेवल है। समझ में आया कि नहीं आया? तो दोनों का ऑब्जेक्टिव क्लियर है। माइक्रो का ऑब्जेक्टिव है इंडिविजुअल लेवल पे प्राइस देखना, ठीक है ना, प्राइस डिटरमाइन करना कि भैया अगर कंज्यूमर गुड्स खरीदने जाएगा तो कमोडिटी का क्या प्राइस है, अगर इंडिविजुअल प्रोड्यूसर प्रोडक्शन करने के लिए फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन खरीदने जाएगा तो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का क्या प्राइस आएगा, समझ में आ रहा है, वो डिटरमाइन करना, वो Micro Economics है। वहाँ पर इंडिविजुअल कंज्यूमर और इंडिविजुअल प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं हम लोग, क्लियर। लेकिन Macro Economics में सभी का लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट क्या है, लेवल ऑफ इनकम क्या है, पूरी इकोनॉमी का, वो सोचते हैं। हम्म, बिल्कुल समझ में आया कि नहीं आया? ये चीज क्लियर है पक्का अच्छे से? वेरी गुड जी। इसके बाद अगला है डिग्री ऑफ एग्रीगेशन। देखिए डिग्री ऑफ एग्रीगेशन मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि माइक्रो में नहीं होती। आपने माइक्रो में भी राम और श्याम दोनों की डिमांड जोड़कर मार्केट डिमांड बनाई थी कि नहीं बनाई थी, याद है कि नहीं है? राम की डिमांड जोड़ी, श्याम की डिमांड जोड़ी तो मार्केट की डिमांड बन गई। तो एग्रीगेशन का जो लेवल है, थोड़ा बहुत एग्रीगेशन कहाँ होता है? माइक्रो में भी होता है। ऐसा नहीं कि माइक्रो में एग्रीगेशन होता ही नहीं, माइक्रो में तो हम बस राम की ही बात करेंगे, नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर हम एक घर की भी बात करें, फॉर एग्जाम्पल मेरे घर की बात करें कि भैया मेरे घर को अगर आप स्टडी कर रहे हो तो आप इकोनॉमी को स्टडी कर रहे हो कि एक इकोनॉमी की एक यूनिट को स्टडी कर रहे हो, लेकिन मेरे घर में भी तो चार लोग रह रहे हैं, तो थोड़ा बहुत एग्रीगेशन तो है ही ना, उन चारों की डिमांड तो जोड़ेंगे। जब आप दूध की डिमांड, अगर आप बोलेंगे कि मेरे घर में दूध की कितनी डिमांड है, तो वो एक व्यक्ति की डिमांड नहीं है, वो तीन चार पाँच लोगों की मिलकर डिमांड है। लेकिन मेरा घर पूरी इकोनॉमी का एक छोटी सी यूनिट है, तो वो फिर भी Micro Economics में ही रहेगा। इज दैट क्लियर? लेकिन अगर लेवल ऑफ एग्रीगेशन की बात करें मैक्रो में तो बहुत ज्यादा होता है as compare to micro. Micro में थोड़ा बहुत एग्रीगेशन होता है, कोई मना नहीं कर रहा, एग्रीगेशन होता है, लेकिन लेवल ऑफ एग्रीगेशन माइक्रो में कम होता है as compare to macro. Macro में लेवल ऑफ एग्रीगेशन बहुत ज्यादा होता है, ये डिफरेंस है बस, समझ में आया? तो लेवल ऑफ एग्रीगेशन वाला पॉइंट जो है वो भी रीड कर लेते हैं, आइए। It involves limited degree of aggregation. For example, market demand is derived by aggregating individual demands of all buyers in a particular market. मान लीजिए आपको सेक्टर चार की डिमांड निकालनी है कि भैया सेक्टर चार में एक दिन के अंदर कितना माल बिक जाता है, कितने रुपए का माल बिक जाता है सेक्टर चार में, ठीक है ना। तो सेक्टर चार में जितनी दुकानें हैं, जितने सारे लोग आके डिमांड क्रिएट करते हैं, उन सबको जोड़ोगे ना, लेकिन स्टिल क्या वो नेशनल लेवल की डिमांड बन जाएगी?
पूरी इकोनॉमी का एक छोटा सा पार्ट ही तो है, एक ही तो मार्केट है सेक्टर चार का मार्केट, इसके जैसे तो पता नहीं लाखों मार्केट है, है ना। तो फिर से इकोनॉमी का एक यूनिट ही है, लेकिन उस यूनिट की यूनिट को भी जब हम स्टडी कर रहे हैं तो हमें थोड़ा बहुत एग्रीगेशन करना पड़ा, ठीक है ना, क्योंकि सेक्टर चार में जितने भी इंडिविजुअल्स आ रहे हैं उन सबको जोड़ना पड़ेगा, क्लियर। तो थोड़ा बहुत एग्रीगेशन है, लेकिन जब मैं आपको बोलूं कि मेरे को नेशनल लेवल की डिमांड बताओ कितनी है, तो उसके लिए तो आपको सेक्टर चार जैसे जो लाखों मार्केट है सबको जोड़ना पड़ेगा, क्लियर। तो वहाँ लेवल ऑफ एग्रीगेशन बहुत ज्यादा है। इज दैट क्लियर? पक्का? Macro Economics का पढ़ रहा हूं। It involves the highest degree of aggregation. For example aggregate demand is derived for the entire economy. पूरी इकोनॉमी के लिए जब हम एग्रीगेट डिमांड निकालेंगे तब जितना एग्रीगेशन होगा उतना एग्रीगेशन तो कहीं नहीं होता। हाईएस्ट लेवल का एग्रीगेशन आपको Macro Economics में मिलेगा, Micro Economics में नहीं मिलेगा। क्लियर? पक्का क्लैरिटी है? चलिए जी, लास्ट पॉइंट आई गेस, नहीं नहीं थर्ड लास्ट है, हाँ कोई बात नहीं। बेसिक अजम्पशन, यहां पर बेसिक अजम्पशन क्या है? देखो economics के अंदर, ये तो मैं आपको गेम बता देता हूं क्या है, आज एक बार में कॉन्सेप्ट सुन लो, तुम्हें आगे कभी दिक्कत आएगा ही नहीं। Economics में आप जगह जगह देखोगे कि ये अजम्पशन होती है कि अगर हम इस चीज को स्टडी कर रहे हैं तो बाकी सारे फैक्टर क्या रहने चाहिए, कांस्टेंट रहने चाहिए, हिलने नहीं चाहिए, ठीक है ना। और ये अजम्पशन लेना जरूरी है। क्यों जरूरी है? मैं एक एग्जाम्पल आप मेरे से सुन लो, आपके दिमाग में चीज बैठ जाएगी। मैंने इलेवेंथ क्लास में भी एग्जाम्पल दिया था, लेकिन कुछ बच्चे इलेवेंथ में नहीं थे हमारी क्लास में, अब नए आए हैं, कुछ हमारे साथ वैसे जुड़े हुए हैं online, तो मैं फिर से वो एग्जाम्पल दे देता हूं कि क्यों हमें आ, क्या नाम है अजम्पशन लेनी पड़ती है। मान लीजिए आप लोगों ने क्या बनाई, रोटी बनाई। क्या बनाई? अभी बताता हूं, सुन लो एक बार के लिए, सुन लोगे ना तो फिर हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा। हम्म, कुछ बच्चों को याद आ गया। हाँ जी चलिए जी, चलो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं। मान लीजिए आप लोगों ने क्या बनाई, रोटी बनाई। अब रोटी बनाने के लिए आपकी मम्मी ने जैसे जैसे बताया था वैसे वैसे आपने किया, ठीक है ना। या मान लो जो जैसे नहीं बताया था, जैसा आपने मम्मी को देखा था वैसा आपने याद किया अपने दिमाग में और वैसे वैसे चीजें की। आपने क्या करा, आपने फॉर एग्जाम्पल <clears throat> सौ ग्राम आटा लिया, ठीक है, उसमें आपने दो ग्राम नमक डाल दिया। क्या? आटा लिया, नमक लिया, ओए बस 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 बस, अब इधर सुन लो, फोकस करो, ठीक है जी। सौ ग्राम आटा लिया, दो ग्राम नमक लिया, ठीक है, और आपने थोड़ा सा गर्म पानी ले लिया, ठीक है, और फिर आपने इसको आटे को ओसना, ओसनना उसको क्या बोलते हैं, बीट करना, सानना, जो भी बोलते हैं भाई, ठीक है ना। इस आटे को आपने ओसना, ठीक है, कितनी देर, फॉर एग्जाम्पल फाइव मिनट्स, ठीक है। और फिर आपने, और फिर आपने हाई फ्लेम पर।
हाई फ्लेम पर आपने रोटी बना ली, क्लियर? और रोटी बनी एकदम लक्कड़, <laughs> ठीक है ना, <laughs> बिल्कुल सख्त सख्त रोटी बनी, बिल्कुल भी फूली नहीं, ठीक है। तो अब तुम्हें यह तो पता है कि भाई प्रोसेस तो यही है, कहाँ गड़बड़ है देखना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब तुमने क्या करा, नेक्स्ट टाइम ये देखने के लिए कि मैंने क्या गलती की है, किसी एक फैक्टर को चेंज करोगे, ठीक है, और बाकी सबको कांस्टेंट रखोगे, तभी आपको समझ में आ सकता है कि चेंज आया कि नहीं आया। मैं एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए अगली बार आपने सब में थोड़ा थोड़ा चेंज कर दिया, सब में, इसको हाई की जगह मीडियम कर दिया, इसको पांच मिनट की जगह दस मिनट औसन लिया, ठीक है ना, वार्म वाटर की जगह कोल्ड वाटर ले लिया, और नमक भी आपने दो ग्राम की जगह एक ग्राम कर दिया, आटे की क्वांटिटी भी आपने सौ की जगह एक सौ बीस ग्राम कर दी, सब चीजों में चेंज कर दिया और रोटी बहुत बढ़िया बन गई। सुनो सुनो सुनो, अब क्या आप ये बता सकते हो कि किस फैक्टर की वजह से रोटी सही बनी है? क्योंकि आपने तो सभी में चेंजेस किए हैं। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? इसलिए बेटा जब आप किसी चीज को स्टडी करते हो तो अगर किसी एक चीज का स्टडी, मान लो आपको सिर्फ ये जानना है कि यार कहीं आटे में तो गड़बड़ नहीं है, तो आप जब आटे में चेंज करोगे ना तो आपको इन सबको पहले जैसा कांस्टेंट रखना पड़ेगा, ठीक है ना, ताकि होगा क्या उससे, मान लीजिए आपने आटे को चेंज करा, बाकी सबको वैसे ही रखा, आटे को चेंज कर दिया, ठीक है, और रोटी बढ़िया बन गई, तो तुम्हें समझ में आ जाएगा कि इनमें कोई कमी नहीं थी, आटे में दिक्कत थी। लेकिन अगर रोटी फिर भी सही नहीं बने तो तुम्हें यह भी समझ में आ जाएगा कि कमी इनमें से किसी में, आटे में कोई कमी नहीं है। तो एक रिजल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा? स्टडी का एक रिजल्ट आ रहा है ना, लेकिन जो हमने पहले के सब, सभी चेंज कर दिए, सभी फैक्टर्स को हमने वेरिएबल बना दिया, कांस्टेंट किसी को रखा ही नहीं, अब यही नहीं पता कि चेंज आया किसकी वजह से। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? तो इसलिए economics में भी ऐसा है, जब आप Microeconomics पढ़ोगे तो आपको Macroeconomics के वेरिएबल्स को क्या मानना पड़ेगा? कांस्टेंट, कि भैया तुम थम जाओ। जब आप Macroeconomics पढ़ोगे तो आपको Microeconomics के वेरिएबल्स को क्या मानना पड़ेगा? कांस्टेंट मानना पड़ेगा, तभी जाके आप उसको स्टडी कर पाओगे, वरना आपको यही नहीं पता लगेगा कि ये चेंज मैक्रो की वजह से आ रहा है या माइक्रो में जो चेंजेस हो रहे हैं उसकी वजह से आ रहा है, क्योंकि माइक्रो और मैक्रो एक दूसरे पे डिपेंडेंट होती है। अगर माइक्रो में कोई चेंज आएगा तो उसका मैक्रो पे इफेक्ट पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? मैक्रो और कुछ नहीं है, माइक्रो का एग्रीगेशन ही तो मैक्रो है, ठीक है ना। मेरी इंडिविजुअल, आज मेरी इनकम में कोई चेंज आता है तो nationalincome में चेंज आता है कि नहीं आता है? देख रहे हो मेरी इनकम कितनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। मेरी इनकम से nationalincome में चेंज आता है, मेरी इनकम घट जाएगी तो nationalincome घट जाएगी, मेरी इनकम बढ़ जाएगी तो nationalincome बढ़ जाएगी। तो मैं माइक्रो लेवल का बंदा भी मैक्रो को अफेक्ट करता है, तो दोनों इंटरडिपेंडेंट है। तो अगर आपको मैक्रो के वेरिएबल्स को स्टडी करना है तो माइक्रो वालों को टिकाना पड़ेगा कि भाई रुक जाओ, कांस्टेंट मानते हैं इनको, तभी हम उनके चेंजेस को समझ पाएंगे। क्लियर? बस वही चीज लिखी हुई है। आइए जी, <clears throat> बेसिक अजम्पशन क्या है? इट अज्यूम्स ऑल मैक्रो। देखो माइक्रो जब आप पढ़ोगे, माइक्रो जब आप पढ़ोगे तो क्या लिखा हुआ है? बेसिक अजम्पशन माइक्रो की क्या है? It assumes all macro variables to be constant. ये क्या अज्यूम करती है कि मैक्रो के सारे वेरिएबल कांस्टेंट है। जबकि अब आप Macroeconomics में आओगे तो वहाँ क्या लिखा हुआ बेटा? It assumes that all micro variables are constant. ठीक है ना? तो मैक्रो को पढ़ते टाइम माइक्रो को कांस्टेंट मानना है, माइक्रो को पढ़ते टाइम मैक्रो को कांस्टेंट मानना है। ये बेसिक अजम्पशन है माइक्रो और Macroeconomics की, और ये अजम्पशन क्यों ली जाती है उसका कॉन्सेप्ट मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि ये अजम्पशन की जरूरत क्यों है। डन, ओके जी। सेकंड लास्ट पॉइंट है जी अदर नेम्स, और भी दूसरे दूसरे नाम्स है। <clears throat> Microeconomics के क्या क्या नाम है देखिए जी। Microeconomics is also known as price theory, क्योंकि अभी अभी हम पढ़कर आए हैं पीछे। माइक्रो इकोनॉमिक में हमारा एम क्या होता है? प्राइस डिटरमाइन करना। पलट के पढ़ के देखो चाहे, हाँ, सिर्फ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के नहीं बेटा, गुड्स एंड सर्विसेज के भी, कमोडिटी के भी और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के भी। कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचना है और प्रोड्यूसर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचना है, ठीक है ना। हम्म, तो Microeconomics का एम क्या होता है? प्राइस डिटरमाइन करना। इसीलिए Microeconomics का दूसरा नाम क्या है? Price theory. Clear? Microeconomics का दूसरा नाम क्या है बेटा? प्राइस थ्योरी। शाबाश। आगे बढ़ते हैं। Macroeconomics का दूसरा नाम क्या है? इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट थ्योरी। ये भी हम पढ़कर आए थे। Macroeconomics में हमारा काम क्या होता है? Macroeconomics में हम नेशनल लेवल पे, इकोनॉमी एज अ होल लेवल पे इनकम और एम्प्लॉयमेंट का लेवल देखते हैं कि कितना लोग कमा रहे हैं और क्या लोगों का एम्प्लॉयमेंट है, कितने लोग एम्प्लॉयड है, कितने अनएम्प्लॉयड है। क्लियर? तो एम्प्लॉयमेंट लेवल देखना इकोनॉमी लेवल पे और लोगों की इनकम डिटरमाइन करना इकोनॉमी लेवल पे एज अ होल, पूरी इकोनॉमी। इसीलिए हमारी पहली यूनिट का नाम क्या है? नेशनल इनकम। हम देश की इनकम निकालना सीखेंगे Macroeconomics में, इंडिविजुअल लेवल पे बात नहीं कर रहे हम, ठीक है ना। तो इसलिए Macroeconomics का दूसरा नाम क्या पड़ गया बेटा? Income and employment theory. Income and employment theory. Is that clear? शाबाशी, बहुत बढ़िया। एग्जाम्पल्स है जी इंडिविजुअल इनकम, इंडिविजुअल आउटपुट। यहाँ पर एग्जाम्पल हो गई जी national income and national output. That's it. <clears throat> क्या जी? कौन सी इन्वेस्टमेंट? हाँ, वो डिपेंड करता है ना, अगर आप मेरी इन्वेस्टमेंट को स्टडी कर रहे हो कि मैंने किन किन शेयर्स में पैसा लगाया हुआ है, मैंने कितनी जमीन के, तो वो माइक्रो लेवल है। लेकिन आप ओवरऑल इकोनॉमी के लेवल पे देख रहे हो कि भाई इंडिया के पास कितने एसेट्स हैं, कितनी इन्वेस्टमेंट है, कितना कैपिटल स्टॉक है नेशनल देश के पास, तो वो Macroeconomics है। सिंपल बात वही है घुमा फिरा के। इंडिविजुअल यूनिट को स्टडी करोगे तो micro, economy as a whole, पूरी इकोनॉमी के लेवल पे स्टडी करोगे तो मैक्रो, ठीक है ना। फिर वो चाहे इनकम हो, फिर वो चाहे एम्प्लॉयमेंट हो, फिर वो चाहे इन्वेस्टमेंट हो, फिर वो चाहे सेविंग्स हो, डजंट मैटर। मेरी सेविंग्स की बात करेंगे तो Microeconomics, लेकिन नेशनल देश के पास कितनी सेविंग्स है, ठीक है ना, इकोनॉमी लेवल पे टोटल सेविंग्स कितनी है, that is macro. I hope I am clear, पक्का? तो जी दैट्स इट फॉर टुडे। आज की क्लास में इतना ही, बाकी हम करेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर, ठीक है जी।